सर्वप्रथम हम यह जान लें कि जैव विविधता का अर्थ क्या है। जैव विविधता अथवा बायोडायवर्सिटी दो शब्दों से मिलकर बना है, जिसमें बायो का अर्थ जीव व डाइवर्सिटी का अर्थ विविधता, अर्थात किसी क्षेत्र प्राय के समस्त जीव जंतु, पेड़ पौधे, सूक्ष्म जीवी व इंसेक्ट्स की समस्त प्रजातियों के साथ उनकी विविधता को जैव विविधता कहते हैं। और यह तीन प्रकार की होती है, पहली आनुवंशिक विविधता, दूसरी प्रजाति विविधता एवं तीसरी पारिस्थितिकी तंत्र विविधता। और यह तीनों ही प्रकार की जैव विविधता का परस्पर घनिष्ठ संबंध है, किंतु किसी एक प्रकार की जैव विविधता के प्रभावित होने से समस्त पर्यावरण एवं समस्त मानव जीवन प्रभावित होता है। भारतीय संस्कृति को अरण्य संस्कृति या पर्यावरण संस्कृति कहा जाता है, जिसके पर्यावरण के घटकों पृथ्वी, जल, अग्नि, आकाश तथा वायु को पंच महाभूत कहा गया है। पहला स्थान पृथ्वी का है, जो अगर सुरक्षित होगी तभी यहाँ के पहाड़ एवं प्राकृतिक संसाधन सुरक्षित होंगे। इसका वर्णन दुर्गा सप्तशती के देवी कवच में भी किया गया है। वैदिक साहित्य में भी पर्यावरण के संतुलन की चेतना का उल्लेख स्वस्ति वाचन एवं शांति पाठ में किया गया है। भारतीय संस्कृति में पर्यावरण के महत्व को हमेशा सर्वोपरि रखा गया है। यह सभी जानते हैं कि वृक्ष हमें ऑक्सीजन देते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को सोखते हैं, ग्रीन हाउस गैस को सोखते हैं। इसके अलावा वृक्ष बहुत अच्छे मनोवैज्ञानिक हीलर भी हैं। अगर आप तनाव में हैं और एक खिले हुए पुष्प या हरे भरे पेड़ को देखकर आप निश्चित रूप से प्रफुल्लित हो जाएँगे। जैव विविधता द्वारा विभिन्न प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष पारिस्थितिकीय सेवाएँ भी प्रदान की जाती हैं। वन विभाग के आकलन के द्वारा एक 50 वर्ष का वृक्ष अपने पूरे जीवन काल में 17.20 लाख मूल्य का अप्रत्यक्ष लाभ प्रदान करता है। जैव विविधता के महत्व को देखते हुए 1992 में ब्राजील के रियो दी जेनेरियो में 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाए जाने की पहल की गई थी, जिसे अब वैश्विक रूप में मनाया जाता है और जिसका उद्देश्य प्रकृति का संरक्षण एवं लोगों को इसके प्रति जागरूक करना है। जैव विविधता पृथ्वी की असंख्य जनसंख्या की खाद्य आपूर्ति, आर्थिकी एवं जीविकोपार्जन का बहुमूल्य स्रोत है। भारत 12 मेगा बायोडायवर्सिटी वाले देशों में से एक देश है। सभी मेगा बायोडायवर्सिटी वाले देशों में 60 से 70 प्रतिशत पादपों एवं जीव जंतुओं की प्रजातियाँ विद्यमान हैं। पादप विविधता के हिसाब से भारत का स्थान विश्व में दसवां और एशिया में चौथा है। बायोडायवर्सिटी कन्वेंशन के अनुसार दुनिया की 40 प्रतिशत इकोनॉमी एवं निर्धनों की 80 प्रतिशत जरूरतें जैविक संसाधनों से पूर्ण होती हैं। भारत में विश्व की 31 प्रतिशत पादप प्रजातियां हैं। यहाँ प्राकृतिक संसाधनों की अपार संपदा होने के कारण जैव विविधता का हॉट स्पॉट है।
हम जैव विविधता के संदर्भ में अगर उत्तराखंड राज्य की बात करें तो यह अपने प्राकृतिक संसाधनों से एक समग्र राज्य है, वह हॉट स्पॉट है। यहाँ पर 7000 किस्म की वनस्पतियाँ एवं 500 किस्म के जीव जंतुओं की प्रजातियाँ हैं। वहीं पुष्पों की भी अन्य प्रजातियाँ हैं। औषधीय एवं सगंध पौधों की 700 से अधिक प्रजातियाँ हैं, जिनका उपयोग फार्मास्यूटिकल उद्योगों के साथ साथ आयुर्वेदिक, यूनानी और चिकित्सा की अन्य पारंपरिक प्रणालियों में किया जाता है। जंगली खाद्य पौधों की सत्तानबे से भी ज़्यादा प्रजातियाँ हैं, जिसमें काफल, बेड़, बुरांस, किनगोड़ा, हिसालू, तिमरा, च्यूरा प्रमुख हैं। ये प्रजातियाँ दुर्गम स्थान पर रहने वाले मनुष्यों की पोषक तत्वों एवं खाद्य जरूरतों को पूर्ण करने में महत्वपूर्ण योगदान देती हैं। यहाँ की समृद्ध संपदा को पहचान दिलाने के उद्देश्य से राज्य के 27 उत्पादों को जीआई टैग का दर्जा प्रदान किया जा चुका है, जिनमें यहाँ की चौलाई, झंगोरा, मंडुआ, लाल चावल, बाल मिठाई, बुरांस शरबत, लीची, पीच, माल्टा, पहाड़ी तूर की दाल, काला भट्ट, बिच्छू घास का फैब्रिक, कैंडल, कुमाऊं का पिछौड़ा, चमोली का मुखौटा, काष्ठ कला है। यहाँ के नौ उत्पादों तेज पत्ता, बासमती, सफ़ेद राजमा, ऐपण कला, रिंगाल हस्तशिल्प, थुलमा, दान, चूरा तथा तांबे के उत्पादों को पूर्व में ही जीआई टैग का दर्जा मिल चुका है। राज्य के कुछ क्षेत्र अपनी जैव विविधता से संपन्न होने के कारण विश्व पटल पर अपनी अलग पहचान बनाए हुए हैं। यहाँ का द्रोणागिरी पर्वत चमोली जिले के नीति गांव में स्थित है। इस पर्वत का जिक्र भारतीय महाकाव्य रामायण में भी किया गया है। पर्वत की असीम सुंदरता व हरे भरे घने जंगल, विविध औषधियों, वनस्पतियों और जीवों की असंख्य संख्या, जिनमें से जीवनदायिनी संजीवनी बूटी का वास स्थान भी यहीं से रिपोर्ट किया गया है। फूलों की घाटी राष्ट्रीय उद्यान है। इसे विश्व संगठन यूनेस्को द्वारा 1992 में विश्व धरोहर घोषित की गई है। यहाँ पर 500 से अधिक पुष्पों की प्रजातियाँ हैं जो पुष्प आकर्षण का केंद्र है। यहाँ पर लाइकेन की 600 प्रजातियाँ हैं, जिनमें से 150 प्रजातियाँ मुनस्यारी में पाई जाती हैं। लाइकेन पर्यावरण में प्रदूषण एवं जलवायु परिवर्तन को महसूस करने के महत्वपूर्ण जैव सूचक हैं। इन्हें संरक्षित करने के उद्देश्य से मुनस्यारी में वन विभाग द्वारा लाइकेन पार्क बनाया गया है। राज्य में आर्थिक विकास हेतु औषधीय पादपों के उत्पादन को बढ़ाने पर जोर दिया जा रहा है। 90 प्रतिशत से अधिक प्रजातियां जंगलों से प्राप्त होती हैं। वर्तमान में हर्बल उत्पादों की बढ़ती मांग व वैश्विक बाजार में व्यापारीकरण के द्वारा जैव विविधता पर अत्यधिक दबाव पड़ रहा है, जिसके लिए राज्य सरकार द्वारा 27 स्थानीय प्रजातियों को प्राथमिकता दी गई है।
जैव विविधता द्वारा प्रत्यक्ष लाभ में भोजन, ईंधन, औषधीय पादप और जंगली खाद्य वनस्पतियाँ हैं। अप्रत्यक्ष लाभ जलवायु तंत्र नियंत्रण, मृदा संरक्षण, वायुमंडल में गैसीय चक्र नियंत्रण, कार्बन डाई अवशोषण इत्यादि हैं। इसके साथ ही हमारे राज्य की पारंपरिक कृषि प्रणाली बारह नाजा भी कृषि में जैव विविधता को दर्शाती है। इस प्रणाली में एक छोटे से भूखंड पर बारह किस्म की फसलों को लगाया जाता है और यह एक टिकाऊ कृषि प्रणाली है जो कि पारिस्थितिकीय संतुलन बनाए रखने में महत्वपूर्ण है। इस पद्धति में अनाज, फलियां, तिलहन, सब्जियों के मिश्रण को लगाया जाता है। आधुनिक कृषि प्रणाली जहां मोनोकल्चर पर निर्भर है, बारह नाजा टिकाऊ कृषि का उत्तम उदाहरण है। इसके साथ ही राज्य की लोक परंपराएं, त्यौहार एवं लोक संगीत में भी पर्यावरण संरक्षण के संदेश मौजूद हैं। पिछले एक दशक से तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या के कारण उनकी आवश्यकताओं की पूर्ति हेतु मानव द्वारा प्राकृतिक संसाधनों के दोहन का प्रभाव समस्त पर्यावरण पर पड़ा है, जिनके आकलन से कुछ साइंटिफिक रिपोर्ट, न्यूज़पेपर, शोध के प्रकाशन के माध्यम से चिंताजनक आंकड़े देखे जा रहे हैं। हाल ही में आईयूसीएन की रेड लिस्ट के द्वारा चवालीस हजार सोलह प्रजातियों पर विलुप्त होने का खतरा है। आईयूसीएन के अनुसार गत पाँच वर्षों में लगभग सात सौ चौरासी जंतुओं एवं सत्तासी पादप प्रजातियां लुप्त हो चुकी हैं। एक रिपोर्ट के अनुसार गत तीस वर्षों का स्वरूप लगातार बदलने से कृषि, वानिकी, मत्स्य उत्पादन एवं अन्य आर्थिक गतिविधियों पर पड़ा है। पहाड़ों पर ग्लेशियर पिघल रहे हैं, कहीं बाढ़ और कहीं सूखा पड़ रहा है। 2030 तक तो जल की अत्यधिक कमी हो जाने की आशंका जताई जा रही है। स्टेट ऑफ एनवायरनमेंट रिपोर्ट के अनुसार भारत में तीन करोड़ व्यक्तियों को जैव विविधता क्षरण के कारण पर्यावरण व जलवायु समस्या के कारण अपने गांवों को छोड़कर अन्यत्र बसना पड़ा है और उत्तराखंड में तो अनेक गांवों का अस्तित्व ही चिंताजनक स्तर पर पहुंच गया है। फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार 1990 से 2020 के बीच 42 करोड़ हेक्टेयर के अधिक जंगल खत्म हुए हैं, जो दुनिया के 10 प्रतिशत जंगल के बराबर हैं। आईबीपीएस की वैश्विक रिपोर्ट में कहा गया है कि 1970 के बाद से अधिकांश पारिस्थितिकी सेवाओं में तेजी से गिरावट आई है। प्रजातियों के विलुप्त होने की दर तेजी से बढ़ी है। लगभग एक मिलियन जानवरों और पौधों की प्रजातियां विलुप्त होने के कगार पर हैं। 1992 के बाद से शहरी क्षेत्र दोगुने से भी अधिक हो गए हैं और 1980 के बाद से प्लास्टिक प्रदूषण में 10 गुना वृद्धि हुई है। आईपीसीसी की वर्ष 2022 की रिपोर्ट के अनुसार पृथ्वी की सतह का औसत तापमान अगले 20 वर्षों में 2 डिग्री सेल्सियस को पार कर जाएगा। पिछले कुछ सालों से वनाग्नि की घटनाओं से राज्य प्रभावित रहा है। इस फायर सीजन में भी जंगल की आग से हिमालय का इकोसिस्टम प्रभावित हो रहा है। एक शोध के अनुसार अत्यधिक धुएं से वातावरण में ब्लैक कार्बन का असर ग्लेशियरों तक पहुंच रहा है।
हिमालयी राज्यों में वनाग्नि का सर्वाधिक कहर उत्तराखंड पर बरस रहा है। जंगलों की आग की वजह से प्रदेश में जहां तापमान सामान्य से दो से चार डिग्री तक बढ़ गया है, वहीं वातावरण में प्रदूषण का स्तर भी बढ़ा हुआ पाया गया है। जैव विविधता संरक्षण हेतु हमारा उद्देश्य सिर्फ वृक्षारोपण, कार्यशालाओं या विचार मंथन का आयोजन करना ही नहीं, अपितु इस बात को सोचना होगा कि आज का दूषित पर्यावरण आपदा में बदल गया है और हम सभी के अस्तित्व पर प्रभाव पड़ रहा है। जैव विविधता के संरक्षण हेतु राज्य सरकार द्वारा अनेकों महत्वपूर्ण कदम उठाए गए हैं। वन विभाग द्वारा राज्य का सबसे बड़ा जैव विविधता उद्यान खोला गया है, जिसमें पौधों की 500 प्रजातियों को संरक्षित किया गया है। राज्य में जैव विविधता को संरक्षित रखने हेतु 12 प्रतिशत संरक्षित क्षेत्र हैं, जिसमें छह राष्ट्रीय उद्यान, सात वन्यजीव अभयारण्य, सात संरक्षण रिजर्व और एक बायोस्फीयर रिजर्व एवं मेडिसिनल प्लांट कंजर्वेटिव एरिया शामिल हैं। राज्य में जैव विविधता संरक्षण पर विभिन्न संस्थानों द्वारा परियोजनाएं क्रियान्वित की जा रही हैं और उत्तराखंड विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान केंद्र द्वारा राज्य में विभिन्न विद्यालयों में 200 विज्ञान चेतना केंद्रों को बनाया गया है, जिसमें कि विद्यार्थियों को पर्यावरण के प्रति संवेदनशील बनाने एवं जागरूक करने हेतु विभिन्न गतिविधियों का संचालन किया जा रहा है। विद्यार्थियों को प्रकृति के संरक्षण हेतु संस्कार विकसित करने तथा प्रौद्योगिकी के माध्यम से राज्य में जैव विविधता के संरक्षण एवं संवर्धन किए जाने की आवश्यकता है। जैव विविधता की रक्षा में योगदान देकर और सरकारी नियमों का पालन करके राष्ट्रीय उद्यानों, अभ्यारण्यों आदि की रक्षा करके जल के उचित प्रबंधन के द्वारा पारिस्थितिकीय तंत्रों, वनों और कृषि क्षेत्रों और उनकी विविधता को बनाए रखने में जंगल की आग पर नियंत्रण करके, जलवायु परिवर्तन को कम करके, लोगों को प्रकृति और उसके संरक्षण के बारे में शिक्षित करके अपने जीवन में कम से कम एक वृक्ष लगाकर हम अपना बहुमूल्य योगदान दे सकते हैं।